हेलो एवरीवन वेलकम तो माई यूटीव चैनल माई नीम इस मंदीप और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो ऐसे डेटा एनलेटिक सर्टिफिकेट की जो की ओफर किये जा रहे हैं गूगल और मैटा के दवारा मैटा एज इन फेस्बुक तो चलिए आज की वीड डेटा इनलेटिक सर्टिफिकेट का पेज मिलेगा और आप इसमें नीचे स्क्रोल करेंगे तो आप यहां पर देख सकते हैं कि इस इस भॉस्टिड ओन पर जाना होगा यह पूर्स यह दूसरा जो पेज है इन सब पेजिस के लिंक में आपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा तो जब आप इस कोर्सेरा के गूगल सर्टिफिकेट वाले पेज पर आएंगे तो आप यहां पर नीचे जाके स्क्रोल करके देख सकते हैं कि गूगल कौन-कौन से सर्टिफिकेट ओफर कर रहा है कोर्सेरा के उपर इन में से कि हम आज हमारे जो रेलेवेंट है हम जो बात करने वाले हैं डेटा अनलेटिक्स की जो कि यह है और इसका पेज अगर आप ओपन करेंगे तो वह यह है तो गूगल डेटा अनलेटिक्स प्रोफेशनल सर्टिफिकेट और आप इसमें देख सकते हैं कि बहुत अच्छी आपको बहुत सारी सारी डिटेशल मिल जाएंगी अबाउट वीट वर्क्स इंस्ट्रक्टर अन्रोल्मेंट ऑप्शन एंड एक फेक्यू वाले हम बात करने वाले इंपोरे मोडियूल में कौन-कौन सी चीज़े यह लोग बताने वाले सिखाने वाले हैं तो पहला और डीटरेवन डीजेंट के या आपको कौन कौम से किस और को किसे चाहिए पौसित यख्यूं आप आने चाहिए अपको कैसे उनको डेटा को एणलाई करना है नेक्स्ट मॉडियूल में अनलेट से सिक iki जोल्येशंट dane में पिप्र विच्टम करना हैं उसके बाद आपको स को किने करना है कि फूर्थ मोड्यूल में सएग्श्ट मोड्यूल में देटाो आणिसमें डेटा विज्युलाइज़ेशन है सेवनड्यू रूर्ड darumonne saith है और आफ को एक जो है के इस टेंगे अज सब्सक्राइब अबारण गुजिफर को ढ Wellness शेयर DR यह सांय को से जो कीって सबस्क्राइब है इसका इसको करेंगे और हम इसमें में भाई बात करने वाले कि यह क्या सिख्छाने वाले इसमें ये डेटा बेसे फिस्ट मॉड्यूल है इंट्रोड़क्शन to databases second module version control version control as in github या कोई और दूसरा source control जो कि basically किसी भी software engineer को आना चाहिए उसके बाद तीसरा है database structure and mysql fourth advanced mysql topics टिफ्ट है programming in python इसमें python के साथ चिखाएंगे उसमें r के साथ था बहुत ज्यादा difference नहीं है दो different programming languages है दोनों ही data science में और data analytics में यूज होती है और 6th module इसमें database clients कैसे create करने हैं आपको 7th module advanced data modeling कैसे करनी है 8th module database engineer capstone project इसमें यह भी एक action project करवा रहे हैं और 9th module है इसमें coding interview preparation so basically यह मैंने एक summarized view में आपके साथ quickly share की है यह सारे details आगर आप इनको explore करना चाते हैं तो मैं इन सबके देख सकते हैं और इन सबके links जो है अपने description box में ट्रॉप पर गुमा शेटिए और मोर सच interesting videos on data science machine learning and if you have not subscribed my channel please subscribe it if you like this video please share it with your friends if you don't like this video please leave a comment what need to be improved so till the next video bye bye take care see you you